बच्चों आपने चोड़ियों की बड़ियों की मात्रा के दो, तीन, वे चार बढ़नों वाले शब्दों को पढ़ना सीख लिया, बच्चों आज हम वाक्यों को पढ़ना सीखेंगे, तो येस, ओपने और बूक, पेज नमबर, फिफ्टी, कौन सा पेज नमबर है, फिफ्टी पेज नमबर है, तो शूर करते हैं, सुभे का समय था, चुन्मन चुया गुंसुं थी, तभी राजु धूर उडाता आया, पूजा खर बूजा लाई, राजु जूला जूलता रहा, भूका भालू तर्बूज खा गया, नूतन का रुमाल उड़ गया, नीटू आलू कचालू अम्रूद वै अम्चूर लाया, चुहा चुन्मिरी उतर गया, मदाली दम्रू बजाता रहा, ये क्या है आपके वाक्ये, इन्ही वाक्यों में से हमां प्रश्न उतर बनाएंगे, ओके बच्चों, तो yes, open your notebook, first of all, दिनाग में चुन करेंगे, कप्षा पार बनाएंगे, पार्ट पांच बनाएंगे, निम्न प्रश्नों के उतर लिखिए, तो yes, प्रश्न नमबर वर्ण, पूजा क्या लाईगे, पूजा क्या लाईगे, पूजा क्या लाईगे, आपने ब पूजा क्या लाईगे, खर बूजा, पूजा क्या लाईगे, खर बूजा, प्रश्न नमबर टू, भूके भालू ने क्या खाया, तर्बूज, भूके भालू ने क्या खाया, तर्बूज, प्रश्न नमबर ट्री, चुनली कौन उतर गया, तो उतर क्या है, पर चुहा, चु आपको ये प्रशन उत्तर याद करने हैं ओके विच्चो थैंक यू